जब महाराज नीब करौरी गांव में रहते थे, एक दरोगा अपनी घोड़ी पर बैठकर उनके दर्शन को आया करता था। उसकी घोड़ी बहुत खतरनाक थी। दरोगा ने बड़ी कठिनाई से उसे काबू में किया था। वो जब भी बाबा के पास आता, घोड़ी की जीन लगाम खोलकर उसे खाने और आराम के लिए छोड़ देता था। एक रोज महाराज अपने बाल स्वभाव से प्रेरित होकर दरोगा से कहने लगे कि हम तेरी घोड़ी पर बैठेंगे। दरोगा के मना करने पर भी वे बिना जीन लगाम के उस खतरनाक घोड़ी पर सवार हो गए और उसे बेतहाशा दौड़ा दिया। घोड़ी ने भी बाबा को खूब हिलाया। वे घोड़ी के कभी बाईं और कभी दाईं ओर लटके दिखाई देते, कभी बिल्कुल नीचे लटक जाते और फिर ऊपर हो जाते। अंत में घोड़ी बुरी तरह थक गई। उन्होंने उसे छोड़ दिया, पर वह उनके पीछे पीछे चलने लगी। दरोगा को वह भूल चुकी थी। दरोगा दुखी था कि उसकी घोड़ी बेकार हो गई। उसके प्रति अब उसमें अपनत्व का भाव न रहा।